Welcome back to my channel Priya Chandel's cooking and lifestyle. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ एक न्यू recipe pindi chole masala. तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना अपनी आज की रेसिपी। और ये छोले जो है मैं सर्व करूँगी भटूरे के साथ, आप चाहे तो इन्हें कुलचे के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने लिए हैं चने जो कि मैंने रात में भिगो कर रख दिए थे। अब मैं यहाँ मॉर्निंग में इन्हें बना रही हूँ। बॉईल करने के लिए मैंने इसमें ऐड किए हैं कुछ खड़े मसाले, एक तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, दो लौंग, तीन से चार काली मिर्च। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच आंवले का पाउडर। आंवला पाउडर मैं इसे ब्लैक कलर देने के लिए यूज़ कर रही हूँ। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच सॉल्ट और अब इसे कवर करके मैं बॉईल करने के लिए रख दूँगी। दो से तीन विसल आने के बाद मैं इसे ओपन करूँगी। तो देखिए मैंने यहाँ इसे ओपन कर लिया है। चने अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। जो मैंने यहाँ आंवला पाउडर यूज़ किया था उसका इसमें बहुत ही अच्छा कलर आया है और चने भी अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब मसाला बनाना। तो मसाला बनाने के लिए मैंने पहले से थोड़ी सी प्रिपरेशन कर रखी है। तो देखिए, तो यहाँ मैंने लिया है टमाटो, ऑनियन, अदरक और लहसुन का पेस्ट, कुछ हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ अदरक और धनिया पत्ती और यह है बॉयल चने। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने लिया है पैन, इसमें मैंने ऐड किया है ऑयल। ऑयल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा जीरा, हाफ स्पून जीरा ऐड किया है मैंने यहाँ। और अब इसके बाद ऐड करेंगे थोड़ा सा हींग पाउडर। हींग पाउडर से अच्छा डाइजेशन होता है इसमें। तो अब मैं इसे यहाँ हल्का सा पकने दूँगी और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी ये बारीक कटा हुआ प्याज। तो अब मैं यह ये प्याज इसमें ऐड करके इसे अच्छे से पका लूँगी। तो देखिए किस तरह से अच्छे से मैं इसे पका रही हूँ। मैं इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए अच्छे से प्याज को जो है अच्छे से कुक कर लूँगी। तो देखिए यहाँ इसका कलर थोड़ा चेंज होने लगा है और अब मैं यहाँ इसमें ऐड करूँगी लहसुन और अदरक का पेस्ट। वन स्पून मैं इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट यूज़ कर रही हूँ। तो अब मैं इसे भी इसके साथ अच्छे से मिक्स करते हुए कुक कर लूँगी, पका लूँगी। कुछ मसाले रेडी कर लेते हैं। तो मसाले में फ़र्स्ट मैं ले रही हूँ यहाँ पर हल्दी पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, टू टेबल स्पून यहाँ मैं ले रही हूँ चना मसाला। चना मसाला आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। और अब मैं यहाँ इन्हें अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और इसके बाद हम चलते हैं वापस अपने पैन की तरफ। हमारा प्याज जो है देखिए अब यहाँ अच्छे से भुन चुका है, कुक हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी ये ग्रीन चिली, दो ग्रीन चिली मैंने इसमें ऐड कर दी हैं। और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी ये सारे मसाले। मसालों को अच्छे से इसमें मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी टमाटो, टमाटर, और टमाटर भी मैं इसमें अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
और मिक्स करके अब मैं यहाँ इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा पानी, क्योंकि मसाला जो है नीचे तले में लग जा रहा है तो इसलिए मैं इसमें यहाँ थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी ताकि मसाला जो है अच्छे से कुक हो जाए, पक जाए। तो देखिए, अब मैं यहाँ इसे अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ और अब मैं यहाँ इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा नमक। नमक हमने पहले भी बॉईल करते टाइम ऐड किया था तो अब हम यहाँ थोड़ा ही यूज़ करेंगे। तो देखिए मसाला अच्छे से अब कुक हो चुका है। देखिए किस तरह से इसने साइड से ऑयल रिलीज़ कर दिया है। तो अब मैं यहाँ इसमें ऐड करूँगी बॉईल किए हुए चने, छोले और इन्हें इसमें ऐड करने के बाद ये जो तेज़ पत्ता और बड़ी इलायची है, मैं इसे बाहर निकाल दूँगी क्योंकि इसका ऑलरेडी सारा फ्लेवर छोलों में आ गया है। तो देखिए, अब मैं यहाँ इसे अच्छे से छोलों को मसाले के साथ मिक्स कर लूँगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब मैं यहाँ इसमें ऐड करूँगी अदरक, जो कि मैंने बारीक कटा हुआ रखा था। यहाँ हम कच्चा अदरक इसलिए ऐड करते हैं क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसका। तो मैंने यहाँ थोड़ा सा ये अदरक इसमें ऐड किया है और बाकी मैं गार्निशिंग के लिए यूज़ करूँगी लास्ट में। और अब मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ ये धनिया पत्ती। और ये ऐड करने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा पानी। और पानी ऐड करने के बाद मैं इसे एक विसल तक और कुक करूँगी। तो देखिए मैंने इसमें ऐड कर दिया यहाँ पानी और अब मैं यहाँ इसे कवर कर कर एक विसल आने तक कुक करूँगी। तो देखिए अब यहाँ पर मेरे छोले जो हैं बनके तैयार हो चुके हैं और मैं इन्हें सर्व करूँगी भटूरे के साथ। तो देखिए मैंने यहाँ इन्हें सर्व किया है भटूरे के साथ और सैलड के साथ। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। And thanks for watching my video. Bye bye.